हलो बच्चो आज का हमारा सवाल है एक M द्रब्यमान की वस्तू A उद्वादा नीचे की और गुरुत्रव के प्रबाब में गिर रही है तथा यहाँ दो भागों में तूट जाती है जिसका एक भाग B एक बटा तीम M द्रब्यमान का तथा दूसरा भाग C दो बटा तीन M द इस्थापित होगा चार उप्शन दिये गए हमें सही उप्शन बताना है अब देखे हमारे पास क्या है कोई ऑब्जेक्ट ए है यह क्या होता है अचानक से दो पार्ड B और C में तूट जाता है B का द्रब्यमान है M द्रब्यमान कितना है 2 M द्रब्यमान कितना है अब यह गुरुतवा कर्शन के कारण किदर है नीचे की दिशा में गती कर रहा है तो इसका जो सेंटर ऑफ मास या द्रब्यमान केंद्र है वो उसी वेग से गती करता रहेगा क्योंकि तूटना किसके कार कारण होता है आंत्रिक बल और आंत्रिक बल के कारण जब तक इस पर कोई बाहे फोर्स नहीं लगेगा तब तक इसका द्रब्यमान केंद्र विस्थापित नहीं होगा और इसका द्रब्यमान केंद्र का वेग नियत रहेगा अब क्यूंकि ये आंत्रिक फोर्स के कारण तूट रहा है इसलिए इसका द्रब्यमान केंद्र विस्थापित नहीं होगा चौथा option हमारा सही होगा आसा है आपको solution पसंद आया होगा धन्यवाद